हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप jio prepaid का recharge Jio Mobile app से कैसे कर सकते हैं। गाइस, MyJio app से recharge करने का फ़ायदा ये होता है कि आपका कोई एक्स्ट्रा फ़ी चार्ज नहीं लगता है, जो कि आपको platform fee के रूप में देना होता है जब आप फ़ोनपे या paytm से recharge करते हैं। तो गाइस, इसके लिए हमें चलना है MyJio app पे। यहाँ आप मेरा पोस्ट पेड नंबर देख सकते हैं। तो मैं अब चलती हूँ अपने prepaid नंबर पे। ये देख सकते हैं आप, ये मेरा prepaid नंबर है, मैं इसे सिलेक्ट करती हूँ। गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे plan expired, no active plan show हो रहा है और इसके नीचे आप देख सकते हैं रिकमेंडेड प्लान शो हो रहा है। यहाँ पे अब हमें व्यू ऑल पे क्लिक करना है सारे प्लान देखने के लिए। गाइस, यहाँ पे लंबी लिस्ट है प्लान्स की, यहाँ पे आप देख सकते हैं। गाइस, मुझे three G B per day वाला प्लान चाहिए तो मैं इसे सिलेक्ट करती हूँ। तो मुझे रुपीज़ फोर हंड्रेड नाइनटीन वाला प्लान चाहिए, तो मैं यहाँ पे नीचे व्यू Details पे क्लिक करके Details चेक कर लेती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है three G B per day pack. इसकी Pack validity है twenty eight days, total data है इसमें एटी फोर जी बी और इसका डेटा जो है थ्री जी बी है पर डे और इसका वॉइस जो है अनलिमिटेड है और hundred S M S per day है। और साथ ही में मिलता है आपको jio T V, jio cinema, jio security और jio क्लाउड। प्लान की Details हमने चेक कर ली है। अब हमें बाय पे क्लिक करना है। हम पेमेंट पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें अमाउंट शो हो रहा है, कुछ ऑफ़र शो हो रहे हैं। पेमेंट मेथड की बात करी जाए तो यहाँ पे हमारे पास यूपीआई शो हो रहा है, क्रेडिट, डेबिट, एटीएम शो हो रहे हैं और माई jio स्टोर क्रेडिट शो हो रहा है और नेट बैंकिंग भी शो हो रहा है हमारे पास, जिसमें कि State Bank of India, ICICI bank, HDFC, Axis bank और वॉलेट्स भी शो हो रहे हैं हमारे पास, जिसमें कि jio money, Amazon Pay, MobiKwik, PhonePe, Paytm show हो रहा है। गाइस, मैं आपको अपने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करके दिखाती हूँ। तो इसके लिए क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। तो गाइस, यहाँ पे आपको card number, expiry date, CVV code और नेम ऑन the card लिखकर आपको पे पे क्लिक करना है। गाइस, हमने सारी Details फिल कर दी हैं। अब हमें पे पे क्लिक करना है। हमें पे पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन आ रहा है इम्प्रूव योर कार्ड सिक्योरिटी। अब हमें स्किप फॉर नाउ पे क्लिक करना है। ये प्रोसेसिंग हो रही है अभी। यहाँ पे अब हमें एंटर ओटीपी करना है। अब हम कॉपी कर लेंगे, ओटीपी आ गया है हमारे पास। यहाँ पे एंटर कर देंगे।
ये एंटर कर दिया है हमने। अब हमें सबमिट पे क्लिक करना है। एंटर कर दिया है, ये वेरीफाई कर रहा है अभी। हमारा सक्सेसफुली recharge हो चुका है। हमारे पास मैसेज भी शो हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेज आ रहा है recharge सक्सेसफुली का 419 रुपीज़ का। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे jio नंबर पे recharge हो चुका है। यहाँ पे दिखा रहा है your transaction has been successfully processed and plan benefit will reflect in your account shortly. यहाँ पे हमें कुछ और डिटेल शो हो रहा है और साथ ही में हमारे पास शो हो रहा है यहाँ पे you can find detail invoice of your transaction in the invoice history section in my Jio Jio dot com. अब हमें डन पे क्लिक करना है। अब recharge के बाद हमारा प्लान भी यहाँ पे शो हो रहा है थ्री जी बी का। गाइस इनवॉइस आप एक दो घंटे बाद चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन पे क्लिक करना है और आपको recharge हिस्ट्री पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा प्लान शो हो रहा है यहाँ पे डेट, और इसके नीचे आप देख सकते हैं व्यू Details, इस पर हमें क्लिक करना है। यहाँ पे हम सारी Details चेक कर सकते हैं। क्लिक कर दिया है हमने। इस पेज पे हमें गेट इनवॉइस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन शो हो रहा है, हमें इस पर क्लिक करना है। मैंने डाउनलोड पे क्लिक कर दिया है। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं इनवॉइस डाउनलोड हो चुका है। और गाइज़ जैसे कि आपने देखा पेमेंट के दौरान हमें कुछ भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ा, जैसे कि फ़ोन पे या paytm पे लगते हैं। तो गाइज़ ये था पूरा वीडियो कि आप jio prepaid का recharge MyJIO app से कैसे कर सकते हैं। तो इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों पे। Thanks for watching, thank you.